आप देख रहे हैं CN24 गोरखपूर जिला अस्पताल में रेवीज की दवा का मरीजों को कम डोज लगा कर बच्चु ही दवा का नया इंजेक्शन बना के कुछ मरीजों को लगा करके पैसा वसूलने का मामला सामने आया है बांस गाउं थाना चेतर के सहाद्रा गाउं से आये हुए एक युवक ने अपने छोटे भाई को रेवीज का टीका लगवाने के लिए जब कमरा नंबर 10 एंटी रेवीज डिपार्टमेंट में पहुँचा तो उसे बताये गया कि रेवीज का टीका समाप्त हो गया है लेकिन युवक ने किसी प्रकार इंजेक्शन लगाने की बात कही तो वहाँ पर मौझूद रूपेश नाम के एक करमचारी ने 200 रूपे की मांग की और मरीज के बड़े भाई के तयार हुने पर 200 रूपे लेकर इंजेक्शन लगा दिया हंगामा तब खड़ा हो गया जब मरीज के बड़े भाई को पता चला कि अस्पताल में रेवीज के इंजेक्शन का कोई शुल्क नहीं होता है अब यह लोग बोलें कि 200 रूपे हम सोचें कि अब घर पर जाएंगे फिर उतना हमारा किराया भड़ा लग जाएगा तो इसलिए हम सोचें लगवा लें उससे अच्छा रहेगा पैसे की मांग किसने लिए आप से पैसे की मांग यहीं लोग की है इतना पैसा लिए आप से 200 रूपे है अब पता है नहीं सूप लगता है आप पिसे जिखता है इस बात को लेकर वह बड़े अधिकारियों से मिला वहीं पर दूसरी तरफ जिला अस्पताल कर्मचारी ने अधिकारियों के शामने 200 रूपया लेने की बात कबूल की और अधिकारियों के पूछने पर कि इंजेक्शन समाप्त हो गया उसने इंजेक्शन कहां से लगाया तो उसने बताया कि एक महिला और एक युवक के इंजेक्शन में से 4-4 ml बचा हुआ था जिसको उसने लगाया है इस तरह यह मामला और भी खतरनाक हो जाता है साथ ही मरीजों को भी सावधानी बरतने की जरूरत है बिना डाक्टर को दिखाए ऐसे इलाज से बचें और ओभी इस इस इस्थिती में जब दवा समाप्त होने की सूचना चस्पा की गई हो सर इन्जेक्शन बाहर से आया था लेग लेड़ी लाई थि सर उसमें उनको लगा था थोड़ा बचाए और एक लोगाओ लाए थे स्था इस पॉंटी हो गई सर अब बाक्ति उसी में से फूल आए गया जी सर इकना बैसा लिए सर वही दो सो लिए थी सर नहीं सर ये गलती हो गई सर